हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम शुरू करने वाले हैं स्वतंत्रता आंदोलन एवं आंदोलनकारी। ठीक है, इसमें हम देखेंगे प्रशासनिक सुधार, कांग्रेस का गठन, राष्ट्रीय नेताओं का आगमन, फिर आंदोलनकारी और 1920 के दशक की प्रमुख घटनाएँ, गांधी इरविन समझौता, भारत छोड़ो आंदोलन, बेबल सम्मेलन और फिर स्वाधीन कहलूर दल। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं प्रशासनिक सुधार। मंडी के राजा ने मंडी में 1933 में मंडी विधान परिषद का गठन किया। ठीक है, जिसने पंचायती राज अधिनियम पास किया और फिर शिमला पहाड़ी रियासतों में मंडी पहला राज्य था जिसने पंचायती राज अधिनियम लागू किया था। और इसके बाद बिलासपुर, बुशहर और सिरमौर राज्यों ने भी प्रशासनिक सुधार शुरू करने शुरू कर दिए। फिर आया कांग्रेस का गठन। ए ओ ह्यूम ने शिमला के रॉथली कैसल में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना का विचार रखा था। और फिर राष्ट्रीय नेताओं का आगमन हुआ। लाला लाजपत राय 1906 ईस्वी को मंडी आए थे। और थियोसोफिकल सोसाइटी की नेता एनी बेसेंट 1916 में शिमला आई। महात्मा गांधी, मौलाना मोहम्मद अली, शौकत अली, लाला लाजपत राय, मदन मोहन मालवीय ने पहली बार 1921 ईस्वी में शिमला में प्रवास किया। ठीक है, फिर मुस्लिम ने मुस्लिम लीग के नेता Mohammad Ali Jinnah viceroy Lord Reading से मिलने शिमला आए। महात्मा गांधी 1921, 1931, 1939, 1945 और 1946 में शिमला आए थे। महात्मा गांधी 1945 में मनोर विला राजकुमारी अमृता कौर के निवास, मतलब जिसको मनोर विला बोलते हैं, और 1946 में चैडविक जो कि समर हिल में है वहाँ रुके। ठीक है, अब देखते हैं हिमाचल प्रदेश के स्वतंत्रता आंदोलन के कुछ प्रमुख आंदोलनकारी। ठीक है, इनमें कुछ प्रमुख थे ऋषिकेश लठ, इन्होंने 1915 ईस्वी में क्रांतिकारी आंदोलन की शुरुआत की। कहाँ की थी इन्होंने? ऊना में। और हमीरपुर के प्रसिद्ध साहित्यकार यशपाल ने 1918 ईस्वी में स्वाधीनता संग्राम में कूद पड़े। ठीक है, और यशपाल जी को फिर 1932 में उम्र कैद की सज़ा हुई थी।
और इंडियन नेशनल आर्मी के मेजर दास को सरदार जंग, कैप्टन बख्शी प्रताप सिंह को तमगा ए शत्रुनाश और सरकाघाट के हरि सिंह को शेर ए हिंद की उपाधि दी गई थी। ठीक है, फिर धर्मशाला के दो गोरखा भाइयों दुर्गामल और दल बहादुर थापा को दिल्ली में फांसी दे दी गई थी। सविनय अवज्ञा आंदोलन के चलते 1930 में बाबा लक्ष्मण दास और सत्य प्रकाश बागी को ऊना में गिरफ्तार कर लिया गया। ये थे हिमाचल प्रदेश के कुछ प्रमुख आंदोलनकारी। अब हम देखेंगे 1920 के दशक की प्रमुख घटनाएँ। ठीक है तो तो 1920 में हिमाचल प्रदेश में असहयोग आंदोलन शुरू हुआ था। हिमाचल में कांग्रेस के प्रथम प्रतिनिधि मंडल का 1921 में गठन किया गया था, जिसमें देशी रियासत के शासकों ने चेंबर ऑफ प्रिंसेज नरेंद्र मंडल का 1921 में गठन किया। और दिसंबर 1921 में इंग्लैंड के राजा, इंग्लैंड के युवराज प्रिंस ऑफ वेल्स के शिमला आगमन का विरोध हुआ। फिर लाला लाजपत राय को 1922 में लाहौर से लाकर धर्मशाला जेल में बंद किया गया। वायसराय लॉर्ड रीडिंग ने 1925 में शिमला में सेंट्रल काउंसिल चैम्बर, जिसको आजकल विधानसभा बोलते हैं, उसका उद्घाटन किया। तो किसने किया था विधानसभा का उद्घाटन? वायसराय लॉर्ड रीडिंग ने 1925 में। ठीक है, शिमला और कांगड़ा में 1928 में साइमन कमीशन का भारत आगमन पर विरोध किया गया। ये थी 1920 के दशक की घटनाएँ। अब देखते हैं भारत छोड़ो आंदोलन। भारत छोड़ो आंदोलन के पहले हम गांधी इरविन समझौता देखते हैं, क्योंकि गांधी इरविन समझौता 1930 में हुआ था और भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में। ठीक है, तो गांधी इरविन समझौता 1930 ईस्वी में सविनय अवज्ञा आंदोलन शिमला, धर्मशाला, कुल्लू, ऊना आदि स्थानों पर शुरू हुआ। ठीक है, महात्मा गांधी, खान अब्दुल गफ्फार, खान मदन मोहन मालवीय और डॉक्टर अंसारी के साथ दूसरी बार शिमला आए। फिर यहाँ गांधी इरविन समझौता हुआ। ठीक है, पाँच मार्च 1931 को गांधी इरविन समझौता शिमला में हुआ। इसके बाद हुआ भारत छोड़ो आंदोलन। 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई। हिमाचल प्रदेश के क्षेत्रों में जैसे शिमला, कांगड़ा और अन्य क्षेत्रों में भी भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हो गई थी। शिमला से राजकुमारी अमृता कौर भारत छोड़ो आंदोलन का संचालन कर रही थी और साथ में ही अमृता कौर गांधी जी के जेल में बंद होने पर उनकी पत्रिका हरिजन का संपादन भी कर रही थी। ठीक है तो राजकुमारी अमृता कौर क्या क्या कर रही थी? एक तो भारत छोड़ो आंदोलन का संचालन कर रही थी और दूसरा गांधी जी की पत्रिका हरिजन का संपादन भी कर रही थी। इस आंदोलन के दौरान शिमला में भागमल सौंठा, पंडित हरिराम, चौधरी दीवान चंद आदि नेता गिरफ़्तार किए गए। फिर इसके बाद हुआ बेबल सम्मेलन। 14 मई 1945 को पार्लियामेंट में बेवल योजना की घोषणा की गई और वायसराय लॉर्ड वेबल ने भारत के सभी राजनीतिक दलों को 25 जून 1945 को शिमला में बातचीत के लिए आमंत्रित किया। और फिर बेबल सम्मेलन में महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सरदार पटेल सहित 21 कांग्रेसी नेता, मुस्लिम के नेता मोहम्मद अली जिन्ना, लियाकत अली, शहबाज खां तथा अकाली दल के मास्टर तारा सिंह ने भाग लिया। इसके बाद हुआ स्वाधीन कहलूर दल। बिलासपुर के राजा आनंद चंद ने स्वतंत्रता आंदोलन को कुचलने के लिए तथा बिलासपुर प्रजामंडल एवं All India State People Conference के खिलाफ स्वाधीन कहलूर दल की स्थापना की, क्योंकि आनंद चंद बिलासपुर को स्वतंत्र रखना चाहते थे। लेकिन फिर कई दौर की बातचीत के बाद बिलासपुर के राजा फिर भारत विलय के लिए राजी हो गए थे। इसी के साथ हमारा आज का टॉपिक ख़त्म होता है। Thanks for watching.